गुलाब ना सिर्फ अपनी खुश्वों से मन को सुकून पहुँचाता है बल्कि ये तवचा में नमी भी बनाये रखता है और चेहरे पर निखार लाता है एक्सपर्स का मानना है कि गुलाब की पंखुडियों के कई फायदे हैं गुलाब जहां सदियों से शायरों के लिए एक बूटी का काम करता रहा है वहीं ब्यूटी एक्सपर्स के लिए भी सौंदर निखार में एहम भूमिका निभाता रहा है किसी कभी ने ठीक ही कहा है कि फूल गुलाब का लाखों में हजारों में चेहरा जनाब का जी हाँ गुलाब की पंखुडियां किसी की भी चेहरे पर रंगत ला सकती है गुलाब के खुश्बू जहां तन्मन को महका देती हैं वहीं इसके कुछ उपाय चेहरी की खुबसूर्स्ती को चार चांद लगा देते हैं। कैसे आईए जानते हैं। पानी में मिली गुलाब की पंखुडियों का सत्तो या गुलाब जल तुचा को नमी प्रदान करता है और ताजगी देता है। विटामिन, मिनरल, एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण गुलाब से बना एंसेंशल ओयल तुचा के रूखेपवन को दूर करता है और निखार लातू। गुलाब जल और नीवू के रस से बना टॉनिक चेहरे पर लगाने से कील मुहा से कम होते हैं। चेहरे पर इसे 15 मिनट तक लगा रहने दें, इसके बाद गुनगुने पानी से धो लें। यह सामान और तैली तुचा दोनों के लिए उप्युक्त है। पानी में गुलाब जल डाल कर आप इसनान भी कर सकती हैं। इससे चेहरे पर चमाक आती है और इसकी सौं में खुस्बू से मानसिक तनाव हुआ शारीरिक ठकान भी दूर होती है। गुलाब जल को दूद के साथ मिलाकर लगाने से यह आँखों के काले घेरों को भी दूर करता है। शैंपू के दवरान नेमेत रूप से गुलाब जल का इस्तेमाल बालों में नमी बनाए रखता है और कंडिशनर का काम करता है। पुलजे वर रूखे बालों से छुटकारा पाने के लिए आप गुलाब जल और एलो बेरा को समान मत्रा में मिलाकर इस कैल पर अच्छे से लगा ले और 30 मिनट तक लगाए रहने दें। और फिर गुलाब जुर्यों को दूर कर तुचा में कसावला कर जमा लुक देता है। इसके लिए गुलाब के तेल से इसकिन पर हलके से मालिश करें। यह तेल बिटामिन सी और प्रोटीन से संब्राइए। प्रोटीन से संब्राइए।